बागवत को सुनने से ज्ञान, भक्ति और विराग्य ये तीनों एक साथ मिल जाते हैं बागवत का ये लाव है जिसे भोजन करने से तुरुष्टी, पुष्टी और संतुष्टी तीन चीज एक साथ होती है जब हम भोजन का निवाला मुख में डालते हैं तो पहले क्या होता है जो शुदा, जो भूख लगी है वो भूख मिटती है साथी साथ, भूख मिटती है साथी साथ उस वोजन का टेश भी आता है और साथी साथ शरीर को पुष्टी भी मिलती है कारिय एक हैं लेकिन उसमें तुरुष्टी, पूष्टी, सन्तुष्टी तीनों मिलती है वैसे भागवत सुनना, कार ये एक है लेकिन भकती, ज्ञान, विरागी ये तीनों एकसाथ हो जाता है को एसे भागवत को एभागवत की महिमा अब तक बताई गई तो कहता है ठीक है भागवत महिमा मही है उसको रहने दो अपने स्थान पर हम रहे अपने स्थान पर बला इसा नहीं ये भागवत महिमा मही ग्रंत है ऐसे भागवत को तत शुनवन यदि कोई इस भागवत को सुनता है तत वी पठन यदी इस भागवत को कोई पढ़ता है तत विचार अनन परोh और इस भागवत के परसंगों के उपर यदी कोई विचार करता है तो नरह वो मनुश्य भक्त्या विमुच्येत वो मनुश्य निश्चित इस जन्म के बाद भगवान के दाम वैकुप को प्राप्त कर लेता है और इस पर शिल प्रभुपाज जी की असम अनुकमपा है क्रिपा है कैसी कल्यों की गोर परिस्तिती में भी भागवत का अधियन श्रवन हम सब लोग कर रहे हैं गत सत्र में शुग्देव गुर्श्वामी ने श्रवन कराया किस प्रकार ब्रजवरिंदावन में गोपुल में गोपियों के द्वारा शिकायत आने लगी अनेक प्रकार की शिकायत होती थी इन शिकायत को सुनकर ये शुदा महिया बड़ी चिंतित हो गई बले अब कुछ करना होगा मेरा लाला दुसरों के घर पर चोरी क्यों करता है ये शुदा सोचने लगे आखिर क्या कमी है मेरे घर पर सोचते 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 ये शुदा के मन में ये उत्तर मिल गया बले मेरे घर पर जो माखन बनता है ये माखन मेरे दास और दासिया बनाते है आज तक मैंने अपने हाथों से माखन नहीं बनाया वो तो नंदरानी है, राजा की पत्नी है तो मैंने अपने आतों से माखन नहीं बनाया और नजाने मेरे ये दास दासिया किस भाव में माखन बनाते होगे और कृष्ण तो भाव के भूखे है भाव ग्रही जनारदना को द्रव्य के भुक्य नहीं है अमारे भगवान गीता में कर दिया पत्रम पुश्वं फलं तोयम ग्राइफोट मिल्शेक न दो कोई बात नहीं। बड़े बड़े चपन भोग न दे सको तो कोई बात नहीं लेकिन पत्र एक पत्र चड़ादो पुश्प दे दो फल दे दो ये कोई कहे फल कितना मेंगाय जानते हो फल दे दो फल दे दो गीता में कहते रहते हो खृष्ण ने का ठीक है भाई फल नहीं दे सकते हो तो तोयम पानी दे दो तोयम आने पानी ज्यादा नहीं मांगा लेकिन एक शरत रख दी कि यह जो भी दोगे यो में भक्तिया प्रयाशति प्रेम से दो जिए भाव से यदि कोई भाव से भगवान को जहर भी दे देते न त खा लेते हैं पूतना ने दिया ना भाव से भी नहीं दिया फिर भी खा लिया भाव से भगवान को देना चाहिए शबरी ने भाव से किलायतन जूठे बेर हैं देखो कितना एक्सपर्ट है अशुतर श्तर मुझे याद नहीं था उन्होंने याद करा दिया है सबसे उंची प्रेम से काई बजा रहा है भगवान भाव के भूखे है बास्ता में कृष्ण को बहुत भूख लगी थी और दुर्योधन के वाँ नहीं खाये कृष्ण बाहर निकले कहां खाओं कहां जाओं तो देखा कि यहाँ पर एक भक्त है मेरे प्रिय भक्त जिसका न कृष्ण बहुत गरीब थे धरीतर थे कृष्ण को अपने घर पर आये देखकर विदुरानी सूध भूद खो बैठी घर पर बुश्था नहीं कुछ लोग साख की पती कहते कुछ लोग केला कहते हैं जो भी हो विदुरानी ने केला खिलाया गर्भ फेंके दिया और छिलके खिला दिये भगवान को देखकर इतनी मुहित हो गई और भगवान बड़े भाव से प्रेम से केले के छिलके खा गए विदुर जी आये तब पता चला कि देवी ये तुम क्या कर रही हो कर्माबाई की खिचडी प्रसिद्ध है वक्तों आज भी जगनाच जी के मंदिर में प्रती दिन कर्माबाई के नाम से किचडी लगती है कर्माबाई का इतिहास इस प्रकार का है जगनात जी से बड़ा प्रेम करती थी जगनात जी के लिए बड़े भाव से प्रेम से खिचड़ी बनाती थी और जैसे ही वह जगनात पूरी में जगनात जी का पॉट बंध होता था? जगनात का भात जगत पसारे हाथ, लेकिन ऐसे 56 बोद को छोड़कर रैसुरिय मही स्वामी भगवान जगनात का यहाद है? आते थे क्योंकि हमारे भगवान भाव देखते हैं इस संसार में जितने भी मनुष्य हैं देवी देवता हैं ये सब अपने उपासकों के कारिय देखते हैं लेकिन भगवान अपने भगत के कारिय नहीं भाव देखते हैं भाव शुद्ध होना चाहिए ये शुदा ने सोचा कि यद्दपी हमारे घर पर उच्च कोटी का माखन बनता है लेकिन बनाने वाली ये दास दासिया है नजाने की से भाव से बनाते होगे भाव भाव में अंतर होता है न भक्तो इसको समझाने के लिए लोकिक द्रश्टान देना ही होगा कि भाव भाव में क्या अंतर होता है जिसे आप लोग होटल में जाते हो तो आजकल तो होटल में अच्छी फैसिलेटी हो गई है जाएंगे, ओर्डर करेंगे, ओर्डर आएगा वेटर आपको प्लेट भी देंगे और वो भी परोश देगा आपको जितना चाहिए उतना सबजी रोटी देगा अब तो कुछ दिन के बाद ऐसा समय आने वाला है कि वेटर आपके बाजू में बेढ़ जाएगा और खिलाएगा भी पाचन तो करा नहीं सकता है ने परोश्ता है और वैसा ही भोजन घर पर एक माँ अपने बेटे को अपने पती को परोश्ती है वह वेटर भी परोश्ता है और एक माँ अपने बेटे को भोजन परोश्ती है दोनों परोश रहे हैं कारिय समान हैं, दोनों के कारिय, लेकिन दोनों के भाव में जमीन आसमान का अंतर है, एक माँ अपने बेटे को भोजन परोश रही है, तो इसमें कोई स्वार्त नहीं है, केवल एक ही प्रेम का भाव है, मेरा बेटा खाएगा, फुरुष्ट होगा, निरोग बनेगा, और स्वार्त होता है, तसंसार में कारिय कारिय में अंतर होता है, कारिय वले समान हो, लेकिन कारिय के पीछे भाव क्या है, पगवान बाव देखते हैं, ये शुदा को ये बात पता चली, कि मेरे घर पर माखन तो उच्च कोटी का है, लेकिन ठीक भाव से बनता नहीं होगा, इ कि गोपि आपने हाथों से बनाती थी तब यश्वधा ने अपने हाथों से बनाऊंगी बागवत के दसमस कंद के 9मत्याय में यह कथा प्रारम करता है यश्योधा नंद गै कर्मांतर नियुक्ताशों निर्ममंथश्वयंदधी निर्ममंथश्वयंदधी एक समय की बात किस समय की बात है दिवाली के दिन की यह बात है यह सब सोचते सोचते दिवाली का दिन आ गया दिवाली के दिन यशुदा मैया नाम है यशुदा यशुदा का अर्थ होता है यश मने कीर्थी यश माने संदमान दा माने देना जो दुसरों को मान संदमान और यश दे उसे यशुदा कहा जाता है और जो दुसरों को मान देना सीख गया तो भगवान उनके घर पर पुत्र बन कर फकट हो जाता है जिसे यशुदा के पुत्र बन जाता है चेतनी महाप्रभु ने कहा अमान इन मान देने कुछ लोग बोलते रोज हैं लेकिन करते इन में से कुछ नहीं मान के आशा ना रखे और दूसरों को मान प्रदान करे यदि ऐसा करोगे तो ही सदाहरी किर्टन कर पाएंगा एक दिन एश्वदा महिया दिवाली के दिन ग्रिह दासी शू अपने घर पर जितने भी दासिया थी ये दास दासियों को अन्य अन्य कारियों में न्यूक्त कर दिया और निर्म मंतर स्वयम ददियो रिशोदा स्वयम खुद कृष्ण के लिए माखन बनाने के लिए बैठ गए बहुत सुंदर दिवाली का दिन होने के कारण रिशोदा ने सुंदर वस्तर धारण किये है भगवान की सेवा करते समय वस्तर की भी बड़ी महिमा है पवित्र वस्तर पहन कर भगवान के लिए भोजन बनाना चाहिए कुछ लोग तो रात को जो नाइटी पहनते हैं वही पहन कर कीचन में घुज जाते हैं और शुरू कर देते हैं परसाद बनाना इसे बागवत में वर्णन है कि बहुत सुंदर रेश्मी वस्तर धारन किया था रेश्मी वस्तर पवित्र माना जाता है रेश्म और उन कभी अपवित्र नहीं होते हैं इसलिए इन वस्तरों के आसन भी बनते हैं और वस्तर भी पहने जाता है तो रेश्मी वस्तर धारन किये थे मेरे लाला के लिए माखन जो बनाना है तो शदा महिया पिछले दिन रात के एक बहुत बड़े मटके में दूद को जमा कर रखी थी और आज दूद बिल्कुल जम गया है बहुत सुन्दर दही बन चुका है पहले के जवान में ग्राइंडर तो था नहीं कि इलेक्रिक्सिटी से तुरंत माखन बन जाए पहुत सुन्दर वीदी हुआ करती थी उस मटके में मन्तानी रखी गई और रसी बांदी गई और एक तिलर के पांस वहाँ पर बैड़ गई और रसी को खीच कर उस मन्तानी को गुमा रही है और उस दही का माखन बन रहा है ये शुदा मया जीवन में प्रतम बार ये कारिय कर रही है रानी है न तो ये सेवक ही कारिय करते थे आज स्वयम जीवन में प्रतम बार और वो भी सुबह ब्रह्म मुरत में जग चुकी है स्त्रियों का यह धर्म है कि अपने घर में अपने बच्चे और अपने पती से पहले जग जाए देखिए यहां पर बहुत सारे सिदानते मैं तो ले नहीं रहा हूँ मैं तो किवल प्यूर कृष्ण कताई बोलते जा रहा हूँ ग्रिहीनी कहा गया यश्वदा को शिल प्रभुपाज जिने भागवत के प्रतम अध्या में लिखा है कुछ लोग तो प्रचार करना नहीं जानते व्यास्पिट पर बैढ़ जाते है और सीधा व्यास्पिट पर बैढ़ कर सर्वधर्मान परितजे अरे तू छोड़ना दुनिया कुछ उड़ा रहा है सर्वधर्मान परितजे मामेकम शरणम्रज बगवान ने कहा सब कुछ छोड़ो छोड़ो कहा कहा चोड़ो और कृष्ट ने कहा तो भी अठ्रावे अध्याय में एंड में कहा अभी तो शुरू हो रहा है तुमारा कभी किसी को छोड़ने का नाम नहीं लेना चाहिए और शिल प्रहुपात में लिखा है कि एक स्त्री को अपने घर के कामकाज में ध्यान देना चाहिए वही स्त्री अपने जीवन में सुखी रह सकती है जो अपने घर में आ सकता है पुरुषों के लिए नहीं पुरुष को तो भगवान में आ सकता रहना है लेकिन स्त्री को अपने ग्रिह में आ सकता रहना चाहिए इसलिए पत्नी को ग्रिही नहीं कहा जाता है पत्नी और ग्रिह इतना समनवी होता है इतना जोइंट होता है पत्नी और ग्रिह है कि पूर्ण एकात्म भाव होना चाहिए अपने ग्रिह में वालमे की रिश्य ने वगवान श्यराम चंद्र को पूछा प्रभू आप रहते कहां हो रहने का स्थान बताईए तो उनमें से बताया मंत्र जाप तह सह परिवारा जो अपने परिवार के साथ भजन करता है जो सब को साथ में लेकर भजन करता है भगवान उन पर प्रसंद होता है सदे उनके घर पर लक्ष्मी का वास होता है कृष्ण प्रेम भक्ति का वास होता है घर पर बैड़ कर अपने परिवार जनों के साथ भागवत गीता इंका डिसकेशन होना चाहिए अध्यात्मिक चर्चा होनी चाहिए पर प्रेम देना चाहिए खेर उमें ग्रिहनी के विशें बता रहा था स्तियों के लिए सबसे बड़ा धर्म है गरी की सेवा करें घर की सेवा करें घर का ध्यान रखें ये शुदा मया आज स्वयम ग्रीह कारिय करा रही हैं और स्वयम दही बनाने और माखन बनाने के लिए बैठी है और सुबह ब्रह्म मुरत में जग चुकी है साड़े तिन बजे येश्वदा मया जग कर सनान करके सभी सेवों को सेवा में लगा दियां और सुन्दर वस्त्रधारन करके भगवान की सेवा कर रहे हैं बहुत बड़ा मड़का है मन्तानी है और वसे रसी को खीच रही है तो दही का माखन बना रही है लेकिन माखन बनाते बनाते शुकदेव गोश्वामी कहते हैं यानी यानी ही गीतानी तदबाल चरितानी चर ददी निर्मंथने काले स्मरंती तान्य गायत है भगवान के लिए जब येशुदा सेवा करे तो उस समय येशुदा भगवान का गीत गा रही है यानी यानी ही गीतानी अरबुद येश्वदा मैया के हाथ ऐसे हिल रहा है उनके हाथों में जो चूड़ी है एक दुसरे से बज रही है येश्वदा मैया के हाथ की चूड़ी करताल का काम कर रही है मंजीरा का काम कर रही है और जो मंतानिय न घर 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 चल रही है वो मृदंग तबला का काम कर रहा है करताल भी बज़ रहा है मृदंग भी बज़ रहा है और यशुदा मिया गा रही है और कृष्ण का भजन गा रही है और कृष्ण का किर्तन करते हुए कृष्ण की सेवा कर रही है यही शास्त्र का सिदान्त है और जो मंतानिय न घर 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 चल रही है वो मृदंग तबला का काम कर रहा है करतान भी बज़ रहा है मृदंग भी बज़ रहा है और यशुदा मिया गा रही है और कृष्ण का भजन गा रही है और कृष्ण का किर्टन करते हुए कृष्ण की सेवा कर रही है यही शास्त्र का सिदान्त है यही जीवन है भगवान के लिए सेवा करें और सेवा करते समय भगवान का नाम ले भगवद गिता में भगवान सी क्रिश्चन ने कभी भी अपने कर्म को छोड़ने के लिए नहीं कहा आप जहां हो वहां रहो स्थाण य 것이 नाम का प्रयास मत करो उस स्थाण में रहकर अपना कर्म करते हुए बगवान के नाम का क्रिक्ष सर्फ कर्म करते हुए मनुष्य है तो कर्म करते हुए जब हम भगवान का नाम लेंगे तो इसे बहुत फाइदा होता है एक तो जीवन के कर्में इतने मुश्किल है जिसमें कुछ ना कुछ गलती हो जाती है लेकिन उस कर्म कर्तवी भगवान का नाम लेंगे तो वह कर्म कर्तवी आसानी से कंप्लिट हो जाएंगे ये शुदा मैया कृष्ण के लिए दहीं से माखन बना रही है और कृष्ण के नाम का किर्टन कर रही है शुकदेव गोष्वामी कहते हैं इस संसार में जिसका जीवन कृष्ण के लिए होता है इस संसार में जो व्यक्ति कृष्ण के लिए काम करता है अत्वा अपने काम करते समें कृष्ण का नाम लेता है भगवान उस भक्त पर प्रसन हो जाते है ये शुदा मैयां उस किर्टन करते हुए मन्थानी को चलाते हुए परिश्रम तो हो रहा था पसीना भी छुट रहा था लेकिन किर्टन करने के कारण उसका एहसास नहीं हो रहा था शुदेव जी वरणन करते हुए उस समय ये शुदा के बालों में मालती के फूल थे वो किर्टन करते हुए माखन बनाते हुए वो फूल एक एक करके गिर गए घरी शुरी जी ने लिखा है आध्यात्मीक जगत के फूल भी चिन्मई होते हैं आध्यात्मीक जगत के फूल भी सोचते हैं खेर आज का मानव भी सोचता नहीं है लेकिन वहां के तो फूल भी सोचते हैं येशुदा के मस्थक में रहे हुए फुलों ने सोचा कि आज येशुदा क्रिश्ण के लिए कार्य कर रही है और क्रिश्ण के लिए कार्य करते हुए क्रिश्ण का नाम ले रही है संकिर्दन कर रही है जो कृष्ण के लिए काम करता है और कृष्ण का साथ में नाम लेता है ऐसे व्यक्ति के मस्तक पर नहीं ऐसे व्यक्ति के चरणों में बैठना चाहिए यह सोचकर सारे फूल निचे गिर गए सत्य बात है वक्त जिनका जीवन कृष्ण के लिए होता है उनके मस्तक का नहीं उनके चर्णों का आश्रे लेना चाहिए और यशुदा मया के इस कर्म से भगवान प्रसन्न हो गया यदपी कृष्णा अंतह पुर में सो रहे थे कृष्णा जग गया बाली अवस्था में हैं जगते ही मा को ढूणने लगे भूख लगी थी मा यशुदा को ढूणते ढूणते कृष्ण बाहर आये और उस समय मा दही का मंथन कर रही थी दही का मंथन कर रही हैं किर्टन कर रही हैं आखे बंद हैं कृष्ण वहाँ पर पहुँच गये और कृष्ण ने अपना एक हाथ मंथानी के उपर रख दिया येशुदा मैया जो चला रही थी मन्तानी वो बंध हो गई येशुदा की आखे खूली तो कृष्ण ऐसे खड़े थे उस मन्तानी को पकड़ कर अरी शुरी जी कहते हैं कि मानो भगवान सी कृष्ण येशुदा को कहना चाहते हैं मा अब तुझी ये करने की ज़रुवत नहीं है येशुदा मन्तन कर रही थी कृष्ण कहना चाहते हैं मा की संसार में बड़े-बड़े सादू, संत, मुनी शास्त्रों का मन्तन करते हैं मुझे प्राप्त करने के लिए ये बागवत गीता शास्त्रों का मंतन करते हैं मुझे प्राप्ट करने के लिए में ही शास्त्र का इस मंतन का आंत हूं तो मां जिस चीज के लिए मंतन किया जाता है वह फल तेरे सामने खड़ा है अब तुझे ये मंतन करने की जरूरत नहीं इस फल को उठाकर अपने गोद में बिठाने की जरुद है तुझे तेरे कर्म का फल मिल चुका है माँ इस प्रकार कृष्ण को देखकर ये शुदा तो देखती रह गए लेकिन कृष्ण का एक हाथ मंतानी के उपर दूसरा हाथ ये शुदा के कंदे के उपर और ये शुदा के गोद में चले गए समझ गई ये शुदा के कृष्ण दूद पिना चाहते हैं ये शुदा कृष्ण को अपने रदे के स्तन का दूद पान कराने लगी शुकदेव जी कहते हैं उससे में कृष्ण आनन देने लगे है और अपने बेटे को दूद पिलाते हुए ये शुदा भी आनन देने लगे भक्त भगवान दोनों आनन में विबोर हो चुके है ये दोनों आनन ले रहे हैं और तीसरा जल रहा है शुकदेव जी कहते हैं कि रस्वई घर में येश्वदा ने दूद को गरम करने के लिए चुले पर रखा था वही पदमगंदा गाय का दूद था चुले पर गरम करने के लिए रखा था ताकि गरम होने के बाद कृष्ण को पिलाने में काम आएगा तो दूद वहाँ चुले पर था येश्वदा भूल गई थी अपने बेटे को दूद पिलाने लगी और रस्वई घर में चुले के लिए पर जो दूद था वो उभर गया अध्यात्मी जगत में दूद भी सोचता है दूद ने सोचा पिछले देड़ घंटे से यहाँ तब कर रहा हूँ अपने शरीर को तपा रहा हूँ ताकि कृष्ण मेरी सेवा ग्रहन करे लेकिन अब तो कृष्ण अपने मा के रदे का दूद पी रहे हैं और इतना आनन ले रहे हैं कि अब मेरी सेवा ग्रहन नहीं करेंगे बस दूद के मन में ये भावना होई कि मैं इतनी तपस्या कर रहा हूँ जल रहा हूँ मेरी सेवा लेंगे लेकिन अब कृष्ण मेरी सेवा ग्रहन नहीं करेंगे जब ये संब्रम हुआ दूद को बड़ा कष्ट हुआ कि जब ये जीवन क्रिष्ण की सेवा में यदि न आए तो ये जीवन की कोई सार्थकता नहीं है सवाक ययातस्य गुणान ग्रिनिते ये वानी की सार्थकता फिलम के गाने गाने में नहीं है या चोराये पे खड़े रहकर दुनिया की चर्चा करने में नहीं है ये वानी की सार्थकता क्रिष्ण के गुण को और क्रिष्ण क के नाम को गाने में है करो च्बत कर्म करो मनस्च यह कर्या हाथ मात्र गोड़ी चिपळा गुमाने के लिए नहीं है या कपड़े वालों के सार्थकता ये से उनकी शेवा करनेमे शनोदी तक पून ये कथा सकर्ण ये कान की सारतक्ता बगवान की कथा सुनने में है और जब इन इंद्रियों से ये काम कर रहे हो तो समझो आपका जिवन सफल है और नहीं तो करोडों की इमारत में रहकर भी आप हारे हुए हो कुछ नहीं है बरबाद हो जाओगे मरने के बाद ये सोच कर वो उबर गया और आत्मा अत्या करने के लिए तयार हो गया लेकिन दूद जैसे उस पात्र से बाहर निकला तो आवाज आई ये शुदा ने सोचा दूद उबर गया है मेरे स्तन का दूद तो स्तन में रहेगा लेकिन उस दूद को बचाना होगा तुरंत ये शुदा कृष्ण को नीचे रखी और दोड़ कर रसोई घर में गई और उस दूद के पात्र को उतार लिया दूद तो बज गया लेकिन यश्वदा कृष्ण के क्रोध को नहीं बचा पाई कृष्ण बड़े प्रेम से यश्वदा का दूद पी रहे थे लेकिन छोड़ कर जब चली गई कृष्ण को बणा क्रोध हुआ लोग इस घर में मेरी कोई वेल्यू ही नहीं अकिल ब्रह्मांड नायक परब्रह्म अपने इतने बड़े एश्वरियों को वैपुण को छोड़ कर इसके घर पर आया और ये पचास रुपया लिटर दूद के लिए मुझे छोड़ कर चली गई कृष्ण को बढ़ा प्रोध आया और उस समय कृष्ण सोचा कि आज तुमें दिखा कर रहूंगा क्या करू क्या करू फ़ले सुबे से इस मटके में मेहनत कर रही है कृष्ण की दरश्टी उस मटके के उपर गई बाजु में एक पत्थर पड़ा था वस पत्थर को उठाकर उस मटके को फोड़ दिया जैसे उस मटके को फोड़ा तो अंदर से छास दही माखन इसे बहने लगा जब बहने लगा मटका बहुत बढ़ा था और जब बहने लगा तब कृष्ण को भयंकरता का एसास हुआ कि गलती तो हो गई है लेकिन अब करें तो क्या करें भागो यहां से मा आएगी देखेगी तो मुझे दाटेगी तो कृष्ण भागने लगे लेकिन कहां भागू कहां जाओं कहां चिपूं खुरे जी केहता है दो कदम में पुरे ब्रह्मान को ना पने वाले भगवान आश्योंट सूचने में कहां भागू तो कितना मादूर यह है भगवान का कितनी संदर लिला है भक्तों के मन को हरने वाई पर भाग रहे थे भागते भागते उनके चरण वो छास में दही में गिर रहे थे और चरण की चाप बिल्कुल क्लीर दिखाई दे रही थी लेकिन ये समझ चुके हैं कि मैं छीब गया हूँ मुझे कोई पकड नहीं पाएगा ये शुदा दूद को बचा कर जब बाहर आई देखा मटका फुटा हुआ है पहले तो हैसी आई कि लड़का है तो बुद्धिमान क्योंकि मटका जो था बिल्वपुल नीचे से फोड़ा था था कि एक बुंद भी न बचे थोड़ा बहुत उपर से फोड़ा होता तो कुछ तो बचे है तो बुद्धिमान लेकिन काम तो इसका गलत है अब तक जो गुपियों की शिकायत आई थी यशुदा को ठीक से कन्फर्म नहीं हुआ था कि वास्तों में क्रिश्न इसा होगा लेकिन आज जब अपने घर पर मटका फोड़ा तो इसदा को कन्फर्म हो गया कि जो अपने घर पर फोड़ सकता है और दुसरों के घर पर क्या नहीं कर सकता है अब तो मुझे इसे सबक सिखाना पड़ेगा तुरंत इसदा ने अपने हाथ में छड़ी ले ली और क्रिश्न को डूढने लगी कहा है क्रिश्न पर्दे के पीछे उखल के उपर चीब गये थे जैसे ही परदा हटाया क्रिश्न उखल से कुद गए और उखल से कुद कर कृष्ण भागने लगे कृष्ण आगे आगे ये शुदा पीछे-पीछे घर से निकल कर गोकुल की गलियों में भाग रहे हैं ये शुदा पीछे-पीछे भाग रही है ये शुदा और कृष्ण के बीच में के वले एक हाथ का अंतर है ये पकड में आया ये पकड में आया ये पकड में आया चोटे चोटे पाउं है चोटे चोटे चरण है कृष्ण दोड रहे हैं ये शुदा का मोटा शरीर है विल्कुल ठक रही है बाल भिकर रहे हैं पसीने से लत्पत हैं कृष्ण आगे आगे भाग रहे हैं ये शुदा पी क्रिश्व Federal की दी मिऊ wider एक जटके में जटने कृष्ण को पकड़ लिया और पकड़ आप लिए को जैसे दिखाई तो कृष्ण रोने लगए तो जैसे ही यश्वदा ने कृष्ण को पकड़ लिया, कृष्ण की अदभूत छभी हो गई और वह छभी सत्यवरत मुनी ने अपने दामदर अक्ष्ट कमे लिख देती। लसकुन नंगो पूने ब्रजिमान। तब से ये दामदर अश्ट कम है, अनित्य है, इस दामदर अश्ट कम के विशे में शिसनातन गोस्वा में लिखते हैं, कार्तिक मेने में येदि कोई व्यक्ति दामदर अश्ट कम गाता है और भगवान को दिब बताता है, तो वह भगवान को अप्रिय बन जाता है। और पद्म पुराण के अनुसार आपके लिए कहदू भगतो, द्वारिका नगरे में भगवान शी कृष्ण अपनी पतनी सत्य भामा के साथ बैठे थे। सत्य भामा ने कहा, प्रभू मैंने पुर्व जन्म में ऐसा कौन सा कार्य किया था, जिससे आज मुझे आपकी पतनी बनने का सुभाग्य मिला। उस समय कृष्ण कहते हैं, सत्य भामा तुमने पूर्व जन्म में प्रती दिन दामदोर अश्टकम गाया था, और उस दामदोर अश्टकम गाने के कारण, आज मेरी पतनी बनने का सुभाग्य मिला। नमानिश्वरम सची दानंद रूपम लसत कुंडलम गोकु ले ब्रज मानम। नमानिश्वरम सची दानंद रूपम लसत कुंडलम गोकु ले ब्रज मानम। बगतो ये बहुत सुन्दर स्त्रोत हैं, इस्त्रोत को लिखने से पहले प्रथम शब्द में सत्यवरतमुनी कहते हैं नमामी, ये प्रभू में आपको नमशकार करता हूं, प्रणाम करता हूं, मानो नमामी शब्द के द्वारा भगवान को मंगला चरण कर दिये, तो पुझा जाए कि आप किसको नमसकार कर रहे हो, तो कहते हैं सत्चीत आनन्द रूपम, जो सत्चीत आनन्द के स्वरूप हैं, और इतना ही नहीं, जो साक्षाक इश्वर है, भगवान है, लिला बोलने से पहले सत्वरूपमनी सब को अउगत करा रहे हैं, कि ध्यान रहे में जिसके लिला सुनाने जा रहा हूं, वो अखिल ब्रह्मान नायक परमिश्वर साक्षात भगवान है, लिला कुछ ऐसी है कि समझ में नहीं आएगी, क्योंकि इस लिला में वो रोएंगे ह बहुत कुछ होगा, इसलिए पहले से अउगत करते हैं कि ये भगवान है, भगवान की अद्वूत लिला है नमा मिश्वरं सची आनं दरूपं लसत कुंदलं गोकुं देवरज मान मिश्वरं सची आन दरूपं लसत कुंदलं गोकुं देवरज मान मिश्वरं सची आन दरूपं लसत कुंदलं गोकुं देवरज मान मिश्वरं सची आन दरूपं लसत कुंदलं गोकुं देवरज मान यशोदाबियो लूख लातव मानम परामिष्टमत्यंत तो दृत्यगोप्या परामिष्टमत्यंत तो दृत्यगोप्या परामिष्टमत्यंत तो दृत्यगोप्या परामिष्टमत्यंत तो दृत्यगोप्या कृष्ण कोकुल की गलियों में भाग रहे हैं और कृष्ण से तेज डोड़कर यश्वदा ने उनको पकड़ लिया जैसे यश्वदा ने पकड़ लिया यश्वदा के हाथ में छड़ी देखकर कि अभी यश्वदा मुझे मार देगी कृष्ण की को संब्रम हुआ यश्वदा के आथ में छड़ी देकर भगवान रोने लगे इरणा कश्वदा को फाड़ने वाले एक इस बार नक्षत्री करने वाले दो कदम में ब्रमाण नापने वाले सुकर अउतार लेकर इरणाश को मारने वाले इतने इतने पराक्रम है लेकिन मैयां के सामने कृष्ण तो छोटे से बालक है और मैयां के हाथ में छड़ी देखकर कृष्ण रोने लगे भगवान जब रो रहे थे तो कैसे दिख रहे थे सत्यवरतमुनी कहते है रुदंत मुहुर नेत्रम युगमम रिजन्तम कराम्भुज युगमेन सातंक नेत्रम रुदंत मुहुर नेत्रम युगमम रिजन्तम कराम्भुज युगमेन सातंक नेत्रम मुहुँश्वाश कमपात्री रेखा का कंता मुहुँश्वाश कमपात्री रेखा का कंता स्थित देवदामो दरम्भति बढ़ं स्थित देवदामो दरम्भति बढ़ं स्थित देवदामो दरम्भति बढ़ं स्थित देवदामो दरम्भति बढ़ं येश्यूदा के हात में छड़ी देखर क्रिश्ण Rhudantam दोने लगे उन रोधंतम महुर नेत्रम बार बारण अपने नेतरवकोmosal रहे हैं यूगमं उरिजन्तम अपने दोनों आँखो को कराम भोज़ दोनों कर से दोनों हाथों से मसल रहे और नेत्रों को मसलने के कारण ये शुदा मया ने जो काजल लगाई है वे काजल पूरे आँखों में बिखर रही है राज लाला को इतना रोना रहा है कहते हैं मुहूश वाश चुड़े चुड़े बच्चे जब बहुत रोते हैं तो सांस चड़ जाती है आज कृष्ण को इतना रोना रहा था सांस चड़ रही थी आज कृष्ण को बहुत रोना रहा था रोना इस बात का रहा था कि जो मा मेरा लालन पालन करती थी मुझे दूद पिलाती थी, आज हाथ में छड़ी लेकर, आज से हमारा संबन तूड गया, आज से मुझे प्रेम नहीं करेगी, ये रोना आ रहा था, तो सांस चड़ रहा था, और उस समय कृष्ण के गले में तीन रेखा है, जिसे शंक में रेखाए होती है, जिसे कृष्ण क ये गले में सुन्दर तीन रेखा है, गले में ये रेखा भी सुन्दरता का प्रतिक है, कुछ लोग को गला होता है, तो मोर की तरह लंबा, और कुछ लोग को गला ही नहीं होता है, लेकिन गले में तीन रेखा थी, अदबत सुन्दरता थी, स्थीत ग्रेव दामो दरम भक्ती बग्धाम येश्वदा कृष्ण को पकड़ ली और कहने लगी अब कृष्ण को रोते हुए देखकर येश्वदा ने अपने आतों से छड़ी को फेंक दिया मुले छड़ी देखकर ये रो रहा है वास्त में येश्वदा ने ये छड़ी कृष्ण को मारने के लिए नहीं पकड़ी दराने के लिए दमकाने के लिए सिदान्त दे रहे हैं कि बच्चों को कभी मारना नहीं चाहिए ये शांस्त्र का सिदान्त बच्चों को जितना मारोगे वो उतने बिगडेंगे खुंखार बन जाएंगे फिर बोलोगे मैं मारूँगी तुझे मारो मुझे क्या होता है इसलिए क्यों धमकाना चाहिए डराना चाहिए ने तो फिर वो आतंकवादी बन जाएंगे फिर मार खाने से भी नहीं डरेंगे चड़ी फेगदी और कहती है कि कृष्ण तुने ही सब के नाक में धम करके रखाए आज तुने मटका भुड़ा है तुझे में दंड देख कर रहूँगे और तेरे साथ उखल भी तेरा पार्टनर है न उखल को भी दंड दूँगी उखल के साथ कृष्ण को हाथ पकड़ कर अंतवपूर में ले गई और ये शुदा बाग में रसी पड़ीती उसे उठा कर कृष्ण को उखल के साथ बांदने लगी जैसे उखल के साथ बांदी तो दो उंगली कम पड़ गई अपनी दासियों को कहा जाओ गर में जितनी भी रसीये लेकर आओ वो सारी रसी को जोइंड किया और फिर बांदने लगी तो भी दो उंगली कम हुई बोले गोकुल में जितनी दुकानों में घरों में जितनी भी रसीये सारी रसी लेकर आओ पुरे गोकुल की रसीये कतरित की लेकिन फिर भी कृष्ण नहीं बंद है दासियों ने कहा महिया छोड़ दो कृष्ण के नसिम में बंदन लिखाई नहीं है तुम चूप रहो तुम लोगों नहीं कृष्ण को बिगाड़ के रखा है येश्वदा बहुत प्रयास कर रही थी महिनत कर रही थे बगवान सी कृष्ण खड़े खड़े देख रहे थे येश्वदा परेशान थी कि ये कैसे बंदेगा एक रसी दूसरी रसी तीसरी रसी बार बार पसीने से लटपत थी येश्वदा को प्रयास करते हुए बगवान ने देखा वैसे दो उंगली कम थी दो उंगली का तातपरिया है भगवान को बांधने के लिए या भगवान को प्राप्त करने के लिए दो उंगली ही कम पड़ती है एक उंगली है भगवान की कृपा जब तक अपने से भगवान स्वयम कृपा नहीं करेंगे तब तक संसार का जीव या भक्त भगवान को बांद नहीं सकता है इस दुनिया में ऐसा कोई साधन नहीं ऐसा कोई कारिय नहीं कि इतना करोगे तो भगवान बंद जाएंगे वो स्वतंत्र है वो किसी भी नियम में बद्द नहीं है वो तो अपनी कृपा करते हैं और भक्त के वश में हो जाते हैं अपनी साइड से ही कृपा करते हैं तो जब तक भगवान की कृपा नहों भगवान की प्राप्ति नहीं हो सकती लेकिन भगवान की कृपा कब होगी दूसरी उंगली है साधक का प्रयास भगवान की कृपा और साद्धक का प्रियास ये दो उंगली है और ये दोनों उंगली जब हो जाती है तब कृष्ण बंद जाते है यहां तो साद्धक प्रियास ही नहीं करता है तो भगवान कृपा कैसे करेंगे और किरपा नहीं करेंगे तो भगवान बंदेंगे कैसे इसलिए सबसे मूल की बात यह है कि साध्धक का प्रियास हमारा प्रियास होना चाहिए भगवान को प्राप्त करने का तूट प्रियास अनियता भगवान नहीं मिले खुश लोग तो बड़े निश्चिंत हैं ब्रहुपाद ने कर दिया सोला माला चार नियम भगवान मिल जाएंगे इसे नहीं मिलेंगे जीस प्रकार की हम लोग सोला माला करते हैं न उसे भगवान कभी नहीं मिलेंगे है भगवान को प्राप्त करने के लिये मेनत करनी होती है रदय में भगवान की प्रती छल चलाता प्रेम न उम्दे तब तक भगवान की प्राप्ति नहीं हो सकती कि छेतने महाप्रभूने सनातन स्था में इसे कहा प्रभू कहे सनातन, कृष्नेर रतन धन, अनेक जतन मिला कृष्न रुपी रतन धन को प्राप्त करने के लिए अनेक जतन करने होंगे महनत करनी होगी, इना महनत के भगवान कतह नहीं मिलेंगे और हम लोग और कर क्या सकते हैं, साधक एक मात्र प्रियास कर सकता है परिश्रम कर सकता है, हमें परिश्रम करना है, महनत करनी है नवदा वक्ती की महनत करते रहें और भगवान जब हमारी महनत देखेंगे, उनके रदे में करुणा होगी कृपा करेंगे तब जाकर हमारे हाथों में बन गाएंगे दो उंगली कम पड़ रही थी कृष्ण ने देखा कि मैया यशुदा बहुत प्रियास कर रही है सर्व शास्त्र का सिदान्त सुगदेव गोश्वामी ने एक शलोक में दे दिया द्रश्ट्वा परिश्रमम कृष्ण कृप्या आसीत सो बंदने कृष्ण ने देखा कि मैया यशुदा बहुत परिश्रम कर रही है यशुदाया परिश्रम द्रश्ट्वा यशुदा के परिश्रम को देखकर कृप्य आसीत सो बंदने कृष्ण उस यशुदा के बंधन में आ गए बंद गए बांद लिया यशुदा ने कृष्ण को हम भी यदि कृष्ण को बांदना चाहते हैं तो महनत करने चाहिए क्या महनत सतसंग की महनत नवदा भक्ती मंगला आर्थी में जगने की महनत सुबह ब्रह्म मुरत में सूल माला जाप करने की महनत सादू संतों की सेवा की सब महनत जब तक नहीं करेंगे भगवान नहीं मिलेंगे यश्वधा ने कृष्ण को बांध लिया क्रिष्ण रोने लगे हैं क्या क्रिष्ण को वास्तवीक रदई से दूख हो रहा है नहीं नहीं वो तो अंदर से रो रहा है बाहर से रो रहा है और अंदर से तो आनंद प्राप्त कर रहा है इति द्रिक्स्वलीला भी प्रानंद कुंडे स्वगो शम्नी माजंतं माख्या पयंतं स्वगो शम्नी माजंतं माख्या पयंतं उति पुष्वली नावि प्रानंद कुंदे स्वगो शम्नी माजंतं माख्या पयंतं पिति त्रिक्स लेला वि रानंद कुंदे स्वगो शम्नी माजंतं माख्या पयंतं तभी ये शीता गेशु भक्ते जिततं तभी ये शीता गेशु भक्ते जितत्वां तभी ये शीता गेशु भक्ते जितत्वां तभी ये शीता गेशु भक्ते जितत्वां पुनह प्रेमातस्तं शताव्रिती बंदे पुनह प्रेमातस्तं शताव्रिती बंदे पुनह प्रेमातस्तं शताव्रिती बंदे इती द्विक्ष्व लिला भी आनंद कुंडे इती द्विक्ष्व लिला भगवान सी कृष्ण अपनी इस प्रकार की लिला करके आनंद कुंडे आनंद कुंड में सराबर हो जाते हैं अरे रोने के लिए तो आया है इस दुनिया में बगवान सी कृष्ण को जब यश्वधा दाटती है न कृष्ण को बड़ा अननाता है इसलिए तो कृष्ण ने कहा न के संसार के लोग मेरी मा बने मुझे अपना बेटा बनावे और बेटा बनाकर यदि मुझे दाट भी देते हैं तो मुझे बड़ा अननाता है माता यदि पूत्र भावे करे न ताड़न अती हीन ग्याने करे लालन पालन चेतने चरितामरित में बड़े विस्तार से भगवान ने कहा है सकल संसार मौर करे विधी भक्ती दुनिया के लोग मेरी भई भक्ती करते हैं जो मुझे कतह पसंद नहीं है थोड़ी भी पसंद नहीं कुछ लोग भगवान के पास आते हैं आते हैं तो भई के मारे आते हैं नहीं जाएंगे तो मारदा नहीं जाएंगे तो नोकरी नहीं लगेगी नहीं जाएंगे तो दंदा नहीं होगा बिजनेस नहीं होगा भई से नहीं जाएंगे तो नरक में जाना पड़ेगा भगवान भाई का विशय नहीं, ये प्रेम का विशय है, भगवान प्रेम का विशय है, इसे प्रेम करना चाहिए, भगवान चाहते हैं कि लोग मुझे प्रेम करें, जब हम भगवान को भगवान कहते हैं, उनको कता आनन नहीं आता है, हम 10 साल 15 साल से भजन भप्ति करते हैं लेकिन भगवान के साथ संबंद नहीं तो कोई फल नहीं लेकिन आप तीन दिन से भगवान से के साथ संबंद जोड़ दिये और भगवान से प्रेम करते हूं पूरुन फल मिल जाएगा संबंद बहुत बड़ी चीज है इसलिए भगवान से संबंद जोड़ना चाहिए गया बगवान को अपना पूत्र बनाना चाहिए जैसे मईया यश्युदा इन दिलाओं में सुन्द रहे न कृष्ण को अपना पूत्र मानती थी और क्रिष्ण का लालन पालन करती थी भगव सभान के साथ संबन्द और कि चयों सब्सक्राइब कर लिए लिला अपने भगवान ससे संबने के लिए करते हैं तो आज मैया युश्वदा ने कृष्ण को बांध दिया है और बंधे रहने दीजिए तिकी बहुत परेशान करते हैं भगतों को बहुत रुलाते हैं तडबाते हैं जल्दी हाथ में आते नहीं वरंदेवा मुक्षमना मुक्षवदिम्मा नचान्य व्रिलेहं वरेशाद पीहाथ वरंदेवा मुक्षमना मुक्षवदिम्मा नचान्य व्रिलेहं वरेशाद पीहाथ वरंदेवा मुक्षमना मुक्षवदिम्मा नचान अम्रिणे हम वरेशाद पीवा वरंदिवा मोक्षंधा मोक्षाद दिवा नचान अम्रिणे हम वरेशाद पीवा पिदम्तेव पुरनाथ गोपाल बालम इदम ते वा पुर्णा था गुपालबालं इदम ते वा पुर्णा था गुपालबालं सदा में मनस्यावी रास्ताम की मन्ले सदा में मनस्यावी रास्ताम की मन्ले वरम देव मोक्षम न मोक्षाम वधिन्दा जब भगवान ने कहा सत्यवरत मांगो जो चाहिए वो मांगो तो इस समय सत्यवरत रिश्य ने कहा कि प्रवू आप तो वर्दान देने में सर्वस्रेष्ट हो आज मैं आपसे जो कुछ भी मांगो आप मुझे दे दो गए लेकिन सत्य कहूँ तो मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए मुझे इस संसार का भोग नहीं चाहिए मुझे मौक्ष भी नहीं चाहिए और मौक्षाम अवधिम मौक्ष की जो सीमा है वो वैकुंट भी नहीं चाहिए यह हैं भक्तो का भाव भगवान गबिल देव ने कहा ना सायुचे सालों के सामिप्य दियमानम न ग्रिणनती भगवान अपने भक्तो को मुक्ती तक देने के लिए तियार हो जाते हैं लेकिन भक्त वह मुक्ती भी ठुकरा देते हैं सत्यवरत जी कहते हैं मुझे कुछ नहीं चाहिए मुझे मुक्ष मुक्ती भी नहीं चाहिए भगवान ने कहा कुछ तो मांगो सत्यवरत कुछ तो मांगो जब बार बार कहा तब सत्यवरत जी एक चीज़े मांगते हैं प्रभु यदि आपको देना ही है तो इदम इदम माने उंगली बता कर कहता है ये जो ते ये जो आपका वपू है वपू मने शरीर है ये जो आपका रूप है न प्रभू आप उखल के साथ बंदे हुए हो और रो रहे हो इदम ते वपूर नाथ गोपाल बालम ये बाल गोपाल ये दामोदर का रूप सदा में मनस्य विरास्ताम की मन में ये आपका बाल गोपाल सवरूप सदा सदा के लिए मेरे मन में ठिका रहे है ऐसा आशिरवात दो देजिए बस ये बाल गोपाल मेरे मन में रहे आपकी ये चबी मेरे मन में बसी रहे इसके लावा में और कुछ नहीं चाहता हूं प्रभू अंत में एक श्रुद कर दिया किम अन्ये और इस स्वरुप को मन में टिकाए रखना इस चीज को छोड़कर दुनिया की कुछ भी वस्तु मिल जाए तो उसे क्या लाब होगा कितना हूं दन संपति मिल जाए क्या लाब होगा भगवान की लीला और इन स्वरुप को छोड़कर वास्तविक धन तो भगवान की लीला है भग तो इस दसम अध्याय में आगे चलकर एक बहुत सुंदर लीला आती है गोकुल में एक बार एक फल वेचने वाली आई फल लेलो फल लेलो करते हुए और क्रिष्ण को फल बहुत पसंद है पत्रम पुश्वम फलम तो यह हो है क्रिष्ण ने सुंदर फल को देखा आपने घर पर गए ये शुदा को कहा मैया फल चाहिए थोड़े अनाज के दाने दे दो मुट्टी भरकर अनाज लेकर क्रिष्ण उस फल खरीदने के लिए गए एक तो छोटी सी मुट्टी उसमें भी अनाज गिरते जा रहे थे जब तक पहुंचे दो पांस दाने बचे होंगे और कहा कि ये दाना रखो मुझे फल दो लेकिन फल वाली क्रिष्ण की सुंदरता के उपर इतनी मोहित हो गई फल वाली ने कहा कि बिटा कृष्ण कितने फल चाहिए जितना चाहिए उतना रख लो कृष्ण अपना हाथ और सब कुछ बरने लगे सारी टोकरी खाली हो गई यदि आज का कोई होता तो कहता बोनी का समय है आज ही कह रहा था हम और शाम संदर प्रभू सुबह एक दुकान में गए थे मंगला अरती के बाद तो शाम संदर प्रभू कह रहे थे भगवान की सेवा में दे दो तो वो कह रहा था नहीं बोनी का समय है तो आज साक्षाद भगवान मांग रहा है तो इस फल वाली ने सारे फल दे दिया के लेकर सुबह सुबह घर से फीस निकली थी बेचने के लिए शाम को जाना था लेकिन अब टोकरी खाली हो गए तो घर पर जाने के लिए निकल पड़ी जैसी वह फल वाली अपने घर जाने के लिए यमना पार करते हुए जब यमना तड़ आया और फल की टोक्री को नीचे उतारा तो इसने देखा कि उस टोक्री वह टोक्री हीरे मोती और जवाराच से भर चुकी है किमती रत्नों से वह टोक्री भर चुकी है यदि हम मेंसे कोई होता तो बहुत प्रसन होता भगवान ने हमारी सेवा का फल दे दिया है लेकिन भगतो भागवत का यसे दान्त भागवत की यह कता है उस समय फल वाली के रदे में बड़ा कश्ट हुआ है वह तो जोर जोर से रोने लगी है बस कृष्णा आपने ये थोड सा दन थोड़ी सी संपति दे कर मुझे ठुकरा दिया कि कृष्ण ये संपत्ति के लिए मैंने आपको फल नहीं दिय थे को कृष्ण ये धन संपत्ति के लिए मैंने आपकी सेवा नहीं कि थी कृष्ण मैंने आपसे प्रेम किया है और प्रेम के बदले प्रेम चाहिए पैसा नहीं चाहिए आज तो लोग भगवान का भजन भगती करते हैं प्रेम करते हैं भगवान से और भगती के बदले पैसा चाहते हैं यह तो गाटे का धंदा है यह लोश का धंदा है इतना बड़ा प्रेम हूँ इतना भजन करके यदि कोई पैसा मांगे तो ये तो बहुत बहुत लोस है आपकी भक्ति का और जीवन का फलवाली ने कहा कि मैंने आपसे प्रेम किया है प्रेम के बदले प्रेम पैसा नहीं उसी समय फलवाली ने वो टोकरी उठा कर वो किम्ति हिरे मोती जविराते यमना में फैक दिये मुझे ये नहीं चाहिए कृष्ण मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए मुझे तो आप चाहिए बगवान के भक्त भगवान से कुछ नहीं मांगते बगवान के भक्त भगवान को ही मांग लेता है रभु मुझे आप से कुछ निर चाहिए और तब जाकर भगवान प्रसन्न होते हैं शास्त्र में लिका है कि भगवान की भक्ति करते हुए यदि हम कोई भोतिक वस्तु मांगेंगे तो भगवान वह तुरंट देंगे क्योंकि भगवान किसी के हाथों में बंदना नहीं चाहते हैं कौन आदमी परतंत्र बंदना चाहेगा भक्ति करते हैं प्रेम करते हैं और प्रेम के बदले कुछ वस्तु मांग लेते तो भगवान वह वस्तु देकर छूड़ जाते हैं वा जगदीश्यकाम आये मम जन्मनी जन्मनीश्वरे भाउताद भक्तिर अहे तो कित वई मुझे दहन नहीं चाहिए संपत्ति नहीं चाहिए मुझे तो मात्र आपकी भक्ति आपका प्रेम चाहिए तो वक्ति इस प्रेकार सत्यवरत मुनिने भगवान खड़े हैं सामने और कहते हैं मांगो कुछ नहीं मारा किति आज खोल कर देख लीजिए जितने भी शुद्ध वक्त हुए चाहिए देवी कुंती हो या वृत्राशुर हो या फिर रामायन का केवट हो भगवान इन सब को देने के लिए तयार थे लेकिन इन में से किसी ने भी भगवान से कभी भी कुछ नहीं मांगा जब मांगना हुआ तो भगवान का प्रेम मांगा इनका दर्शन मांगा तो सत्यवरत मुनी भगवान से प्रेम मांग रहे हैं केते हैं प्रभू आपका आपका यह जो बाल गुपाल की चबी है सदा में मनस्य विरास्ताम मेरे मन में सदा के लिए विराजमान रहे इस आश्रवाद देजिया बगवान ने कहा क्यों मेरी चबी को अपने मन में रख कर क्या करोगे आदे प्रभू आनन्द आयेगा अन्द क्यों आनन्द आएगा प्रभू आपकी छबी इतनी सुन्दर जो है भगवान ने का अच्छा मैं सुन्दर हूं मेरी सभी सुन्दर हैं बताओ मेरी सुन्दर तक क्या है तब सत्य वरुत्मन ने एक और पद लिख दिया इतंते मुखाम बोज अत्यन तनी ले वतं कुंतले स्लिगद रखते शगो प्याद इतंते वापुर्णा ने नीदे वेकं कुंतले स्लिगद रखते शगो प्याद इतंते मुखाम बोज अत्यन तनी ले वतं कुंतले स्लिगद रखते शगो प्याद इतंते मुखाम भोज अत्यन तनी ले वेकं कुंतले स्लिगद रखते शगो प्याद मुहु शुम्बितां बिम्ब रखता धरम में मुहु शुम्बितां बिम्ब रखता धरम में मुहु शुम्बितां बिम्ब रखता धरम में मनस्यावी रास्ता मालं लक्ष लाए मनस्यावी रास्ता मालं लक्ष लाए मनस्यावी रास्ता मालं लक्ष लाए सत्यवरत जी कहते हैं प्रभू आपकी ये छवी कितनी सुन्दर है इदम फिर से कहते हैं इदम इदम माने निर्देशाक्त शब्द है निर्देशन कर रहा है इदम ये जो आपकी छवी है इदम ते मुखाम बोज अत्यन्त निले प्रभू आपका ये निले आपका ये बहुँ सुन्दर निले वर्ण का शरीर गंशाम वर्ण का ये अदभूत शरीर और उसमें भी ये आपका सुन्दर मुख कमल आपका ये प्रसन्न चहरा और इस चहरे के उपर सुन्दर सुन्दर गुंगराले बाल वृत्म कुंतले कुंतले माने बाल केश सुन्दर बहुत सुन्दर आपके ये बाल है और गोप्या गोप्या मैने ये शुदा के द्वारा मुहूस्चुम्बितम बार बार आपके इस मुख को चुम्बन किया जाता था किश्वता बार बार अपने लाला के मूख का चुम्बन करती थी क्यों नहीं करेगी आज की मा अपने साधारण बालक को जो पंच महाभुच से बना हुआ है जिसका शरील नाश्वंत है फिर भी अपने छोटे से बालक की सुंदरता को देखकर उनको चुमती है उनसे लाड करती है ये तो अखिल ब्रह्मान नायक परब्रह्म जिसका चिनमई देह है चिनमई विग्रह है ये शुदा के घर पर खेल रहा है ये शुदा बार बार कृष्ण को अपने गले लगा लेती थी और उनके मूख का चुम्बन करती थी कृष्ण आपका ये बहुत सुन्दर मूख कमल और उस मूख में लाल वर्ण के अधर और ओष्ट अदभूत है आपकी सुन्दरता अदभूत है कृष्ण एक बार भी यदि कोई आपकी सुन्दरता को देख ले फिर वो जगत का नहीं रह सकता है वो आपका बन जाता है रूप गोष्वामी ने पध्यावले में कहा कि देखो अपने घर ग्रियस्ती में ही आनन लेना चाहते हो न तो भूल से भी कभी विरिंदावन मत जाना चाहते हो कि बस अपने जीवन में ही फसे रहे बने रहे आसकतर है तो गलती से विरिंदावन मत जाना और विरिंदावन चले गए तो यमना के तड़ पर मत जाना और यमना के तड़ पर चले भी गए तो तीनों अंग से टेड़े बाके बिहारी के सामने मत देखना क्योंकि एक बार भी बाके बिहारी के सामने द्रश्टी चली गई तो फिर संसार के नहीं उस भगवान के हो जाओ गई अदभूत लिग रहा है अदभूत सुन्दरता त्रिभूवन कमनम तिनों भूवन में रहने वाले सब लोग इसको चाहते हैं बगतो सत्य कहें संसार में संसार की वस्तू के प्रति और संसार के लोगों के प्रति हमारी आसकती तब तक हैं जब तक कृष्ण की सुन्दरता को नहीं देख लेते हैं जिस दिन कृष्ट की सुन्दर्ता को देख लिया इनकी सुन्दर्ता जिस दिन समझ में आ गई तो इनके बिना रहना मुश्किल हो जाता है यह उदगार है माराष्ट में रहने वाली देवी रुकमणी का सत्यवरत मुनि कहते हैं कि प्रभू आप बहुत सुन्दर हो और संसार के सब लोग आपकी सुन्दर्ता से मोहित होते हैं प्रभू बस आपके चरणों में यही निविदन है कि आप मेरा ध्यान रखेगा अपनी कृपाद रश्टी मुझ पर रखेगा सत्यवरत मुनि कहते हैं नमो देवद्यामो तरानंत विश्चनों Π्रसिद प्रभू दूग जलादिमर्णन नमो देवद्यामो तरानंत विश्चनों प्रसिद प्रभू तुथ जालाव दुप्त नम देवादामोद रानत विष्णों प्रसीद प्रवुदुक जलाधिमगव e नम देवादामोद रात विष्णों प्रसीद प्रवुदूक जालाधिमग कृपाद्रिष्टि व्रिष्ट्याती दिनम बतान। कृपाद्रिष्टि व्रिष्ट्याती दिनम बतान। कृपाद्रिष्टि व्रिष्ट्याती दिनम बतान। कृपाद्रिष्टि व्रिष्ट्याती दिनम बतान। गृपाद्रिष्ट्याती दिनम बतान। सत्यवरत मुनी कहते हैं कहें कृष्ण हें दाम उदर भगवान सी कृष्ण के उदर के उपर रसी बांदी गई उदर मने पेट और दाम मने रसी जिसके उदर पर दाम बांदी गई है इसलिए इनको दाम उदर कहा गया कहें दाम उदर मैं आपके चरणों में प्रणाम करता हूँ प्रसीद आप मुझ पर प्रसन्न हो इस संसार सागर में पसा हुआ हूँ आप मुझ पर कृपाद रश्टी कीजिए और इस संसार सागर में रहते हुए आपका बजन कर सकूँ ऐसा अशरवाती है प्रभू आप मेरा उद्धार कीजिए भगवान ने कहा मैं आपका उद्धार कैसे कर सकता हूँ प्रभू आपका बड़े पापियों का उद्धार करते हैं मानो भगवान कृष्ण कहें मैंने किसका उद्धार किया सब सत्यवरत उनी कहते हैं खुबे रात्म जोबत रुट्य वयद्वत तयाम चीतों बक्ति भाजो कृतों चाँ कुबे रात्म जोबत रुट्य वयद्वत तयाम चीतों बक्ति भाजो कृतों चाँ कुबे रात्म जोबत रुट्य वयद्वत तयाम चीतों बक्ति भाजो कृतों चाँ तथा प्रेम भक्तिम स्वतामे प्रयाचा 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 नमोक्षे ग्रहों में इस्ती दाम उदरेगा नमोक्षे ग्रहों में इस्ती दाम उदरेगा नमस्ते श्तु दामने स्वूरदिति दामने प्रदियोदर आयात विश्वस्य दामने नमस्ते श्तु दामने स्वूरदिति दामने प्रदियोदर आयात विश्वस्य दामने क्रिश्ण में आपको प्रणाम नहीं करता हूं क्रिश्ण में यश्वदा को भी प्रणाम नहीं करता हूं आपके चरण को भी प्रणाम नहीं यश्वदा के चरण को भी प्रणाम नहीं क्रिश्ण में तो प्रणाम उस रसी को करता हूं जिस रसी से आपको बांधा गया है क्य युदरायात विश्वस्यदावने अस्ते सुधाने सुवरत पिधावने त्वदे अगरायात विश्वस्थावने नमोरादि काये त्वदियां प्रियाए नमोरादि काये त्वदियां प्रियाए नमोरादि काये त्वदियां प्रियाए नमोनन्त नीनाय देवाय तुद्य नमोनन्त नीनाय देवाय तुद्य यश्वदा मया ने भगवान से कृष्ण को बांध दिया और कृष्ण को बांद कर सुगदेव गोश्वामी कहते हैं कृष्णस्तु ग्रिह कृतियेशु व्यक्रायाम मातरीम प्रभू कृष्ण को बांद कर मैया युश्दा वहां से चली गई और कृष्ण बंदे हुए खड़े हैं रो रहे हैं परंतु रोते रोते उखल के साथ बंदे हुए कृष्ण की द्रश्टी अपने घर के आंगन में दो व्रुक्ष थे उस व्रुक्ष के उपर गई बस कृष्ण की द्रश्टी क्या जानी थी उनके उद्धार की बात सोच लिया वैसे भगवान की एक द्रश्टी काफी है उद्दार करने के लिए कृष्ण उकल के साथ बंदे हुए है रसी के साथ बंदे हुए है उनकी द्रश्टी अपने घर के आंगन में रहे दो बहुत बड़े वरुक्ष थे वट वरुक्ष उस वरूक्ष के उपर उनकी द्रश्टी गई बगवान के रदे में बया उत्पन हो गई बली ये वरूक्ष विचारे कई दिनों से बंदे हुए मैं इसका उद्धार करूंगा किसी आचारे ने बहुत सुन्दर कहा तो क्या अब तक उद्धार करने की बात मन में नहीं आई घर से जाते समय आते समय तो वरूक्ष दिखाए देते थे आचारे ने बहुत सुन्दर उत्प्रेक्षा की इस दुनिया में जब आदमी के स्वयम के जीवन में दूख आता है तब दूसरों का दूख समझ सकता है आज जब खुद को बांदा गया है न तब वो वरूक्ष जो बंदे हुए हैं उस योनी में उनका बंधन का ऐसास हो रहा है कि बोले मैं आदे घंटे से बंदा हूं तो इतना कष्ट हो रहा है ये वरूक्ष बिचारे हजार दोजार वर्ष से बंदे हुए हैं कितने दुखी होंगे एक दुखी ही दुसरे दुखी की बात को समझ सकता है तब अगवान से कृष्ण शुरेव गोश्वामी कहते हैं पुरा नारदेन शापेन रुक्षताम प्रापितो मदाद इक दुख गिवान已经 के म मते मती नाम कि आख नोन के थाma 맞़ा है तो कुबियर धर्वन के द्हनाठ्विता खुबित के दो पूत्र थे नारज ने उन दोनों को श्राप देकर नंदबाबा के घर पर उरुक्ष बना दिया था और क्रिश्ण ने क्योंकि नारद ने श्राब दिया है नारद अमोग दर्शनम अमोग वचनम नारज जी के वचन कभी मिथ्या भगवान होने ही नहीं देते हैं तो नारज जी के वचन को खत्य करने के लिए भगवान ने उन दोनों व्रुक्ष का उतार किया इती श्रमद वागवते महापुराने प्रमनसायाम सहितायाम दसमस कंदे नवम अध्याय समाप्ता तो नारद मुने के श्राब की जब बात आई तब महाराज परिक्षित ने चलती भी कथा को रोक दिया और कथा को रोक कर यह जिग्यासा करने लगे कत्यताम भगवान एतत परिक्षित जी शुकदेव गुश्वामी को संबोधन देते हैं भगवन है भगवान आप बहुत महान हो एतत शापस ये कारणम नारद मुनी के श्राब का क्या कारण हो सकता है नारद मुनी जैसे संत किसी को श्राब दे ये बात कुछ समझ में नहीं आती है तो आज जब शुकदेव गुश्वामी ने ये बात कर दी कि नारद मुनी को क्रोध आ गया तो परिक्षित महाराज को आसरी लगना था इसलिए महाराज परिक्षित ने कहा कि नारद जैसे रुशिमुनी को क्रोध नारद को कभी क्रोध नहीं आ सकता है नारद को कभी क्रोध आई नहीं सेकता है और यदी नारद को क्रोध आया तो यह इसने बहुत बढ़ी गड़बड की होगी काम बहुत बुरा क्या होगा केता है यत वी गरहितम कर्म गुबेर जी के कुट्रों ने कर सकता है बताईये प्रभ्व इस कता को विश्तार से सुनाएं है ये कथा वाली कता हैं रुद्रस्या मुचgesetz हुआ है सुद्रुप्तो धनदात मजों कैला सोपवने रम्ये मन्दा किन्याम मदोत कटो तो पुर्वद की यह बात है इस संसार में अने को देवता है और भगवान ने सभी देवताओं को अपनी सिवा में लगा रखा है उनमेंसे एक देवता है जिसका नाम है कुबेर जो इस संसार में सभी जीवों को हो धन प्रदान करते हैं धन के दनाड्य देवता जिसे बैंक में कोई केशेर होता है केशेर जानते ना हमारा ही पैसा बैंक में होता है लेकिन उसे लेने के लिए केशेर के पांस जाना होता है वो गीन कर देता है वो न चाहे तो न भी दे कल आ जाना, आज हमारे पांस नहीं तो वैसे ये धन संपती कि हमें हमारे कर्मक के अनुसारी मिलती है लेकिन वाया कुबेर जी के होकर आती है तो दन के दनाट ये देवता है कुबेर और उस कुबेर के दो पुत्र थे नल कुबेर और मनिक्रिव और उस कुबेर के पुत्र को हो के गुणों को देकर शिवजी ने उन दोनों को अपना personal secretary बना लिया अपना P.A. बना लिया इसे संस्कुरुत में क्या कहा गया रुद्रस्य अनुचर भुत्वा रुद्रस्य रुद्र मना शिवजी शिवजी को रुद्र कहा जाता है क्योंकि वो रोते हुए परकट हुए थे ब्रह्मा जी के भेकुटी से और किसी आचारे ने महुत संद्र कहा रुगानी ध्रवती इती रूद्रह रूद्रह दो अक्षर है ना रूद्रह रू माने रूगानी रूगानी माने रोग ध्रवती माने नश्ट कर देना जो दुसरों के रोग को नश्ट कर दे उसे रूद्र कहा जाता है कि इसे रोगों को नश्ट करते हैं कि शिवजी के दो ही कार्या है बगवान की नाम का किर्टन करना और भागवत कथा बोलना अपनी पतनी पार्वती को गोद में बढ़ाकर वे भागवत कथा बोलते हैं और भागवत के द्वारा सभी श्रूताओं के बड़े से बड़े रोग को करता सबसे बड़ा रोग है भाव रोग बागवत के द्वारा अपने श्रोताओं के भाव रोग को मिटा देते हैं इसलिए शिव जी का एक नाम है रूद्र रुगानी द्रवयती रोग को जो मिटा दे तो ऐसे शिव जी ने नलकुबर मनी के रिव को अपना अनूचर बना लिया थे और ये लोग एक तो धनी बाप के बेटे थें किसी भी आदमी को बिगड़ने के लिए किवल एक चीज़ का भी है कि यह कथा मैंने शुक्रताल में जब की तो अनेको भक्त सुरत से आये थे भिम जी भाई और भी बहुत सारे भक्ततर नाम याद नहीं उन्होंने मुझे उस समय कहा था कि प्रभुजू हो नहों आने वाले भविश्य में यह कथा आप सुरत में आकर सुनाईएगा क्योंकि सुरत में कुछ लोग धनी बाप के बेटे बहुत बिगड रहे हैं ऐसे उन्होंने कहा था मुझे तो पताने तो आज यह उसरा आ गया तो एक तो धनी बाप के बेटे थे धन की कोई कमी नहीं तेर उपर से शिव जी ने अपना परसनल सेक्रेटरी बना लिया तो ध अभिमान और साती सात पद का अभिमान है को रुद्रस्य अनुचरो भूत्वा और रुद्र के शिव जी के अनुचर बन गए और अनुचर बनकर सुद्रुपतो धनत आतम जो धनत आत्म जो धन के धनाड्य देवता कुबर जी के ये दोनों पुत्र सुद्रुप्तो सुद्रुप्तो माने वे अभिमानी बन गये बहुत गर्वो हो गया कि हम धनी है और हम बहुत बड़े पोश्ट पोजिशन पर है और अभिमान के कारण धन और पद के अभिमान के कारण कैलास उपमने रम्ये मंदा किन्या मदोद कटो वश्यू जी के वपवित्र शेत्र में कैलास जैसे पवित्र दाम में है मदोद कटो नशे में चूर बन गए है मतवाले बन गए देखिए एक एक श्लोक बहुत गंबीर हैं बहुत इनकी व्याक्या हो शक्ति हैं पहला शब्द है रुद्रस्य अनुचरो भुत्वा और अन्तिम शब्द है मदोत कटो मतवाले बन गए यहाँ पर शास्त्र का एक सिद्दान्त स्थापित हुआ भगतो भगवान राम भगवान कृष्ण और भगवान विष्णु को छोड़कर अन्य किसी भी देवी देवताओं की पूजा करेंगे या उपासना करेंगे रदय शुद्द नहीं होगा यह लोग शिवजी के उपासत थे शिवजी ने अपना अनुचर बना लिया था अपना परस्नल सेक्रेटरी बना लिया अपने साथ रखा करते थे शिवजी इन दोनों को लेकिन फिर भी इन दोनों का रदय शुद्द नहीं हुआ यदि रदय शुद्द करना चाहते हैं तो राम कृष्ण या विष्ण की भक्ति करनी चाहिए इनको छोड़कर अन्य किसी भी देवी देवताओं की हजारों लाकों वर्ष तक सेवा करोगे उपासना करोगे देवी देवता आपकी इच्छा को प्रुन कर देंगे ये बहु ब्रह्मा जी के लिए ब्रह्म देवता के लिए 36,500 वर्ष तक दफस्या करने के बाद ब्रह्मा जी ने वर्दान दे दिया लेकिन फिर भी हिरना कश्वु का रदय शुद्द नहीं हुआ वह बहुत बड़ा आतंकवादी बन गया रावण ने यग्य किया था दस यग्य करते हुए अपने दसों मस्तक हवन कुण में दाल दिया था शिवजी के लिए शिवजी की इतनी बड़ी भक्ती इतना बड़ा उपा सकता रावण लेकिन फिर भी रदय शुद्द नहीं हो पाया कंस दुर्गा देवी का भकत था दुर्गा देवी की उपासना करता था लेकिन फिर भी कंस का रदय शुद्द नहीं हुआ भागवत में वर्णन है अग्वान दुष्यव देव ने कहा कि शुद्यत यस्माद ब्रह्म सोख्यम्त वनंतम यदि रदय शुद्द करना चाहते हैं अपने जीवन को पवित्र बनाना चाहते हैं तो राम कृष्ण या विष्ण की भक्ति करने चाहते हैं अन्य देवी देवताओं की उपासना करने से भोग मिल सकते हैं लेकिन रदय शुद्द नहीं हो सकता विर्णा कश्व को लिजिए रावन देखिए कंस देखिए य और दुसरी और दुरू महाराज को ले लिजी उनके रदे में मल था उनके रदे में कामना थी कि मुझे बहुत बड़ा राज्य मिले लेकिन जैसे ही दुरू महाराज उस कामना की पूर्ति करने के लिए देवी देवताओं के पास नहीं गये क्योंकि नारज जी रास्ते मे यमनाया स्थटम्शुच यमना के थड़ पर वरिंदावन में भेज दिया भगवान विश्णू की उपासना करने के लिए द्रू का रदय द्रू मिल था द्रू के रदय में कामना थी लेकिन भगवान विश्णू की बक्ती करने के कारण द्रू की सारी कामना चली गई और द्रू का रदय शुद्ध हो गया अजामिल को ले लिजे छटे स्कंद में जीवन भर पाप किया था लेकिन भगवान नारायन का नाम ले लिया रदेशुद्ध हो गया नरक में जाने से बज गया एक और देवित देवताओं की अनंत अत्यंत तपस्या उपासना लेकिन रदेशुद्धी नहीं और एक और भगवान राम कृष्ण विष्ण की थोड़ी सी भक्ति रदेशुद्ध हो गयाता है इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति भगवान राम की कृष्ण की विष्ण की भक करता है बागवत का श्लोक प्रमान आपके सामने है रुद्रस्य अनुचर भुत्वा रुद्रका शिव जी का अनुचर होकर भी सुद्रुप्तो अभिमानी बन गए और मदोत कटो मतवाले बन गए अभिमानी बने गये, मत्वाले बने गये और मत्वाले होकर कैलासे उप बने शिवजी के पवित्र तिर्थ स्थान में वो पाप करने लगे कुछ लोग आदत से बहुत मजबूर होते हैं ऐसी आदत विगड़ जाती है कि ऐसे पवित्र स्थानों में जाकर भी पाप करते है जैसे इरना कश्वु के विशे में आया ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त करके स्वरग में युद्ध किया और स्वरग लोग को जीत लिया हिरना कश्पू स्वरग में रहने लगा लेकिन स्वरग में रहकर भी पुरुत्वी की गंदी आतथ नहीं चोड़ी स्वरग में देवता सोमरस पिते हैं सोमरस मानें ताजे ताजे फल का जूस भी नहीं का ज़ेगा एसेंस आज की भाशा में energy drink विदाउट आलकोहॉल स्वर्ग के देवता जो है यह शुत जूस पीते हैं लेकिन हिरना कश्पु स्वर्ग में जाकर देशी दारू पीता था इसा बागवत में लिकाए तो स्वर्ग में जाकर यह सब पीता था कुछ लोग अब मंदिरों में जाते नहीं है कताओं में जाते नहीं है लेकिन मंदिर कता या तिर्थों में चले जाए तो वहां पर भी अपनी आदत नहीं छोड़ते हैं वहां जाकर भी चाई कोफी तंबाकू गुटका मावा कम से कम पविश्टर स्थान को तो वर्जीत रखो इस सवा में भी कुछ लोग मुह में भरकर बैठे है और मेरे सामने से ड्रामा कर रहे कि मैं नहीं खा रहा हूं लेकिन क्या हम नहीं जानते हैं हम तो रदे से बगव इस दुनिया में अन्य कहीं भी आप पाप करोगे तो तिर्थ शेत्रे विनश्यति तिर्थों में जाओगे न अन्य कहीं भी पाप किया आपने तिर्थों में जाने से वह पाप मिट जाएगा सत्संग में बैठने से अन्य शेत्र में किया हुआ पाप मिट जाएगा मंदिर में जाने से अन्य शेत्र में किया हुआ पाप मिट जाएगा लेकिन तिर्थ शेत्रे कृतम पापम लेकिन सत्संग में बैठकर पाप करने से मंदिर में बैठकर पाप करने से या तिर्थों में जाकर पाप करने से वज्र लेपो भविष्यती उसे कोई नहीं काट सकता इसलिए ऐसे देव स्थानों में जब हम जाते हैं पवित्र स्थानों में चाहे सत्संग हो मंदिर हो या तिर्थ धाम हो तो वहाँ पर हमारी इंद्रियों को कंट्रोल में रखते हुए उन पापों से बचना चाहिए नहीं तो हमारा उद्दार होने का कोई चांस नहीं है तो यह लोग इतने और यह पाप क्यों करते थे हैं क्योंकि मतवाले थे अभिमान था और मतवाले हो चुके थे मानो महाराज परिक्षित ने पूछा ठीक है शीव जी के उस केलास पवित्र लोक में जाकर उन्होंने क्या पाप किया वे क्या पाप करने लगे और उसका उद्दार कैसे हुआ क्रिप्या करके बताईए परिक्षित महाराज ने पूछा कथ्यताम भगवान एतत तयह श्रापस्य कारणाउं हे भगवन हे प्रभू नारद मुनिने कुबेर जी के पूत्रों को श्राप क्यों दिया आखिर कुबेर जी के उन पूत्रों ने ऐसा क्या कर्म किया था क्या पाप किया था जिसे नारज जैसे संद को श्राप देना पड़ा शुगदेव गोश्वामी ही कुबेर जी के पूत्र नल कुबेर और मनी ग्रिव के दुश कर्म का वरणन कर रहा है रुद्रस्यानुचरो भुत्वा सुद्रूप्तो धनदात्मजो कैलासु उप्वनेरम्ये मन्दा किन्याम दोत कटो मन्दा किन्याम दोत कटो दन के दनाड ये देवता जो स्वर्ग में रहते हैं से कुबेर जी के दो पुत्र नल कुबेर और मनी गरिव दनी बाप के बेटे थे और साथ ही साथ शिवजी ने उनको अपना परसनल अनुचर बना लिया दनी पिता के पुत्र होने के कारण धन का अभिमान और उच्च पद मिलने के कारण इस पद का अभिमान सुद्रूप तो मदोत कटो अभिमान भी हो गया और उस अभिमान में चूर होकर मदोत कट माने मतवाले बन गए और मतवाले होकर कहलासे उपवने रम्ये शिवजी के इस पवित्र वन में पवित्र स्थान में कहलास शेत्र में बहुत बड़ा जगन्य पाप करने लगे शिवजी के लोक में जो बहुत सुंदर तीर्थ है ब्रह्मा लोक से गंगा शिवजी के कैलास में प्रविश होती है ब्रह्मा का गंगा का उदगम स्थान है कैलास इस पृत्वी पर तैसे पवित्व तिर्थान में क्या करने लगे शुगदेव जी कहते है वारुणिम मदिराम पितवा मदा घुरनी तलो चनो स्त्रीजने अनुगा यद भी चेरे तो पुषपिते वने वारुणिम मदिराम पितवा वे दोनो मदमस्त थे मतवाले थे और इसलिए वारुणि मदिराम पिने लगे शराब पिने लगे लेकिन ये वारुणि कंपनी की जो मदिरा है न ये सबसे स्रेष्ठ मदिरा है और यह मदिरा समुद्र मंथन करते हुए प्रकट होई थी और यह मदिरा की देवी जैसे गंगा नदी है गंगा नदी की भी देवी है उनका स्वरूप है ऐसे ही वारूनी देवी प्रकट होई वारूनी मदिरा लेकर तो वारोनी मदिरा देखकर सभी असुरों ने कहा कि इसे हम रखेंगे भगवान ने कहा आप ही रखो क्योंकि आपके बिना ये कोई पीएंगे भी नहीं देवता तो सोमरस पीते हैं, जूस पीते हैं ये आपके काम की चीज़ें आप ही रखो ये वारोनी पीना, शराब पीना ये असुरों का काम है मनुष्य का काम नहीं है लेकिन बहुत उच्चे कॉलेटी की मदिरा थी आज जो मदिरा मिलती है वो तो डुबलिकेट है वारोनी की बराबरी नहीं कर सकती है खेर ये मदिरा पीना असुरों का कारिय है और वागवत में तो पूर्ण रुप से वर्जित किया गया है मदिरा का सेवन ना करे तेकि मदिरा पिने से नशा चड़ता है और नशे में कल्यूग का वास है कल्यूग में चार जग़ पर अधर्म का वास है और उनमें से एक हैं पानम पानम मने नशा शराब का नशा तंबाको का नशा गुटखा पान मावा ये जितना भी नशा है चाई कोफी भी नशा है इसमें कल्यूक का बास है तैसे नशली पदार्थ का सेवन करना ये बहुत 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 पाप है तो ये वारोणी मदिरा पी रहे थे और ये मदिरा पीने के कारण मदा गुर्णीत लोचनों उनके लोचन उनकी आखे जो थी नशीली बन चुके थी अरताद गूम रही थी आखे और इतना ही नहीं अब शराब पी पी रहे हैं तो थोड़े के लिए क्या बाकी रखा जाए आगे कहते हैं स्त्री जने और अपने साथ कुछ स्त्रियों को भी ले लिये थे स्त्री को भी शराब पिला रहे थे वो स्त्रिया भी शराब पी रही थी ये दोनों भी पी रहे थे और दोनों शराब पी रहे थे स्त्री और ये पुरुश और दोनों एक दुसरों को आलिंगन कर रहे थे चुम्बन कर रहे थे और साथी साथ गाना गा रहे थे स्त्री जने अनुगायद भी अनुगायद भी का अर्थाचार उन्हें कहा है कि एक कड़ी स्त्री गाती थी एक कड़ी पूरुष गाता था कि वो कहता था तेरे बिना में नहीं रहे शकता वह भी कहते थी कि में भी आपके बिना नें तुम सुंदर हो तुम भी सुंदर हो अनुगायद ले गुरु माराज कहते हैं यही है संसार, यही है जगत, फिल्म का द्रश्य उत्पन हो रहा है, शराप पीना, स्त्री के साथ विचरण करना, नाचना, गाना, चेरितू पुश्पिते वने, उसे कैलास जैसे तीर्थ स्तान में गंगा के तड़ पर ये लोग इस प्रकार की हरकत क करने लगे, आगे क्या किये, चलो जब तक बाहर ते तब तक ठीक हैं, लेकिन आगे अंतह प्रविश्य गंगायाम, शुकदेव जी कहते हैं, कि वे लोग शराप पीते हुए, स्त्रीयों के साथ नाचते हुए, गाते हुए, गंगा में प्रविश्य किये, अपने अपराद को और बढ़ाते जा रहे हैं, अंतह प्रविश्य गंगायाम, और गंगा के बिलकुल अंतह में, बिलकुल बीच में चले गए, क्योंकि तेरनात सब लोग जानते थे, अंबोज वन राजिनी और वह गंगा जो हैं, अंबोज कमल से सुशोभीत हो रही थी, गंगा में बहु क्योंकि बहते हुए जल में कमल नहीं रह सकते हैं, तो बहुत सुंदर सरोवर होगा, स्थीर जल होगा, और उसमें ये नल कुबर और मणी ग्रिव गंगा में प्रवेश किये, और गंगा में खड़े-खड़े शराब पी रहे हैं, उस त्रियों को पिदा रहे हैं, उसका आ साथी सरोवर में स्नान करता है, और घंटो भर तक स्नान करता है, अपनी इंदर तुर्प्ती करता है, ठीक उसी प्रकार ये दोनों स्त्रियों के साथ उस गंगा में घंटो भर स्नान करने लगे, और गंगा में स्नान करे थे बिलकुल निर्वस्त्र, शुदेवजी कहते हैं ये सारे वस्त्र किनारे पर छोड़ दिये वह दोनों पुरुष उन स्त्रियों के साथ निर्वस्त्र गंगा में प्रवेश किये, स्नान कर रहे थे शराब पी रहे थे, गाना गा रहे थे आलिंगन कर रहे थे, चुंबन कर रहे थे इसा जगन्य पाप शिवजी के लोक में कर रहे थे वक्तो ये सारे पाप हैं, इनकी गिंती पापों में ही होती है और संसार के कुछ लोग की बुद्धी, मती, इतनी मर चुकी है कि लोग इसी चीज को आनन्द समझते हैं वक्तो तत्व से यदि देखा जाएं, तो ये आनन्द नहीं, ये सबसे बड़ा कष्ट हैं, दूख है वर्तमान में भी कष्ट हैं और मृत्यू के बाद तो नरक में जाना ही होगा इस तत्व को समझना चाहिए कई बार संसार के लोग आज वर्तमान में ऐसा समय चल रहा है आज वर्तमान में सभी टीवी में, अख़बार में, सिनेमा घरों में केवल एक ही सिद्धान्त का निरुपन किया जा रहा है कि स्त्री और पुरुष का मिलन इस दुनिया का सबसे बड़ा सूख है फिल्मों में नायक और नायका बिच्ड़ गए तो दोनों दुखी और मिल गए तो सुखी बस यही आखों से कानों से यही भरा जा रहा है चाहे बच्चे हो बुड़े हो जवान हो रात दीन बस यही भरा जा रहा है कि स्त्री और पुरुष का मिलन यही सबसे बड़ा सूख है और बार बार यह सुनने और देखने के कारण बुद्धी में यह बात फिट हो चुकी है कि नहीं इसमें सूख है वास्तों में इसमें कोई सूख नहीं है लेकिन बच्पन से लेकर बुड़े तक बस यही सुनते आए देखते आए तो ऐसा हो जाता है कि स्त्री पूरुष का संग ही सूख है जैसे किसी आदमी को एक कमरे में बंद कर दिया जाए बहुत अच्छा आदमी है लेकिन कमरे में बाहर से बंद कर दो और अंदर एक टैप रेकोड चला दो मैं पागल हूँ मैं पागल हूँ मैं पागल हूँ मैं पागल हूँ संग सबसे बढ़ा सुक परन्तु भग तो यह स्थि पूरुष का संग सुख नहीं सबसे बढ़ा दूख है संसार के लोग जिसकी मति मारी गई है वो स्त्रियों की सुनुरता में आनन्द लेते हैं और जीवन का सबसे बड़ा आनंद मानता है परन्तों वो सबसे बड़ा दूख है सोचता है कि मैं स्त्री को भोगत रहा हूँ मैं शराब को भोगत रहा हूँ मैं सिगरेट तंबा को को भोगत रहा हूँ लेकिन भगतो भरत हरी जी ने कहा मैं इसा सोच रहा था कि मैं भोगों को भोगत रहा हूँ लेकिन मैंने भोगों को नहीं भोगते, भोगों नहीं मुझे भोगत लिया मैं सोच रहा था कि मैं शराब पी रहा हूँ, सिगरेट पी रहा हूँ लेकिन मैंने शराब और सिग्रेट को नहीं पिया ये सिग्रेट और शराब ने मुझे ही पी लिया समात कर दिया रात दिन आदमी जिस पुरुश और स्त्री के चकर में फसा रहता है वही सबसे बड़ा दूख है भागवत ने तो यहां तक कह दिया कि यदि आदमी स्त्री की आसकती से मुक्त हो गया तो 80 प्रतिशत भगवान को पा लिया किवल 20 प्रतिशती भगवान दूर है परंतो दुरभाग्य है जीव का कि जो भगती में भगवान की प्राप्ती में सबसे बड़ा अब रोध है उसी में बुद्धी फस जाती है कुछ लोगों को तो confidence होता है नहीं मैं स्त्री के साथ रहूंगा लेकिन फसूंगा नहीं चैतने महाप्रभु कहते हैं दारुवी प्रकृति है मुने रपी मन साक्षा स्त्री की बात तो दूर रही वक्तो स्त्री का पोश्टर स्त्री का एक फोटो भी बड़े-बड़े मुनियों के मन को डिगा देती है साक्षा स्त्री तो दूर की बात है स्त्री का विग्रह स्त्री का फोटो भी मुनियों के मन को हर लेता है ग्रीत कुम्ब समानारी पुमान तप्त अंगार समान चानक्य पंडित में कहा कि पुरुष गी के समान है और इस्तरी गरम अंगारे के समान है यदि गी को अंगारे के बाजु में रखोगे तो वो पिगले गाही है अर्थाद वजन भक्ति में यदि हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो इन इंद्रियों को वश में रखना चाहिए और संसार की इन वश्तुओं को तत्व से समझना चाहिए कुछ लोग तो ये स्त्री सुन्दर हैं ये सुन्दर हैं इस जगत में कोई सुन्दर नहीं है सुन्दर तो एक मात्र हमारे शाम सुन्दर है क्रिश्ण है बाकी सब छचुंदर है देवर्शी नारदमुनि को देवर्शी का आगया है नारदमुनि मनुष्य के रुशी नहीं वो देवताओं के रिशी है और एक आचारे नहीं कहा देवर्शी का आगया है भविश्य द्रश्टा तो यदिच्छा चा देवर्शी उसमें नारदमुनि वहाँ पर भगवान तत्र कौरव है कौरव है कुरुनंदन वहाँ पर भगवान नारद प्रकट हो गया है नारद मुनी को भगवान कहा गया क्योंकि नारद जी भगवान के अवतार है और साथी साथ नारद भगवान के भक्त भी है कभी कभी भगवान के अंदर जो गुण है उनकी भक्ती करने के कारण भगवान के गुण उनके भगतों में आ जाते हैं इसलिए भक्तों को प्रभू कहा जाता है ने ने लोग जो होते हैं उनके मन में प्रश्ण होता है ये लोग प्रभू प्रभू क्यों कर रहा है प्रभू जी प्रभू जी प्रभू जी इसलिए कहता है क्योंकि कोई भक्त जब भगवान की भक्ती करता है तो उनमें भगवान के गुण आ जाता है वैसे प्रभू शब्द तो भगवान के लिए इस्तेमाल होता है लेकिन भक्ति करने से भगवान के गुण भक्त में आ जाता है इसलिए भक्तों को प्रभू का आ जाता है प्रभू प्रभू का आर्थ क्या है कर्तुम अकर्तुम सार में कोई ना कर सके वह चीज यदी कोई करता है तो उसे प्रभू कहा जाता है यदी चा यदी चयाच देवर्शी भगवान तत्र को उरवा है यह कुरुननन नन भगवान नारद वहां पर प्रकट हुए है कि भक्त के रदे में भगवान प्रकट हो जाते हैं प्रकट रूप से रहते हैं अपश्यत नारद होते ओक शिवानों समबुध्यत और उस समय दूर से नारद जिने नल कुबर और मनिक्रीव के द्वारा किये गए पापों को देखा जब इस प्रकार वह दोनों को पाप करते हुए गंगा में देखा तो नारद जिने क्या किया शुकदेव जी कहते हैं तंद्रस्ट्वा व्रीडिता देवियो विवस्त्राशा पशंकिता वन्सांसी पर्यदुषी ग्रम् विवस्त्रो नेवगुयको तंद्रस्ट्वा व्रीडिता देवियो तंद्रस्ट्वा इस द्रश्चक को नारद जी ने देखा और इन लोगों ने भी नारद को देखा और ये लोग सोचने लेगे नारद को जाने के लिए यही रास्ता मिला था अब गलती खूद कर रहा है और दोश उल्टा नारद को दे रहा है बले ये साधू को भी बुद्धी नहीं है बुद्धी तो तुम लोगों को नहीं है बढ़े चलने के लिए यही रास्ता मिला था और स्त्रियों ने जब नारत जैसे संद को देखा तो उनको लज्जा आ गई तुरंद किनारे पर गई वस्तर पहन कर जो स्त्रिया थी वहां से चली गई लेकिन ये दोनों धन और पद के मद के कारण वही निर्वस्तर उस गंगा में खड़े रहे निवस्तरा श्राप शंकिता श्राप की आशंका सिवे श्त्रिया वहां से वस्तर धारन करके चली गई परनतु न एव गूहिएको वह गूहियक नलकुबेर मनिगरिव न एव वहां से एक कदम भी नहीं गिले अचारे अगर कहते हैं स्त्रियों ने कुछ कथाय सुनी होगी कि गोतम रिशी ने अहलिया को शराप दे दिया ये शराप की बाते कभी सुनी होगी उसे याद करके स्त्रिया को तो लज्जा आ गई ज्यान हुआ वहाँ से चले गई लेकिन ये लोग कभी कथा में नहीं गये थे धन ही इतना था कथा में जाने की क्या जरूरत कुछ लोग ऐसा सूचते है जो बहुत धनी होता है न वो तो कथा में भी आकर नहीं बैठ सकता है बताइए धन क्या काम का है कभी कथा में नहीं गए कभी ज्ञान गरण नहीं किया थैं तो वे दोनों गंगा में खड़े रहें और ऐसी दशा को देखर नारजी ने क्या किया कहते हैं तोध रश्टवा मदिरा मत्तो श्री मदांदो सुरात मजो उस मदिरा में मदमस्त कुविर जी के पूत्र को देखकर तयोर अनुग्रहर्थाय शापम दास्यती इदम प्रभो नारजी ने सोचा कि इनके उपर कृपा करनी होगी बलग कितनी हूँ कृपा करूँगा उविदेश दूँगा तो ये लोग सुधरने वाले नहीं है इसलिए इन पर कृपा जो है श्राप देकर ही करनी चाहिए नारजी ने तुरंत शाप नहीं थी यहाँ नारजी ने मन में सोचा वैसे श्लोक में लिखा है नारद हुआ अच्छा लेकिन नारद अन्य किसी को नहीं कह रहे है नारत अपने ही मन को कह रहा है वहाँ गलत लोगों को पाप को देख रहे हैं और यहाँ नारत अपने आप को कह रहा है कई बार कुछ भक्तों के सामने ऐसे लोग आ जाते हैं और भक्तों को पता चल भी जाता है कि यह कितना दूद में कितना पानी में है लेकिन जानबुछकर भक्त बोलते नहीं है क्योंकि पात्र नहीं है कुपात्र के सामने बोलने पर समय और एनर्जी वैष्ट है समय की वरबादी नारजी अपने मन में ही कहने लगे क्या कहने लगे नहीं अन्यो जुष्टो जोश्यान बुद्धी भ्रंशो रजोद गुण श्री मदाद भी जात्या भी यत्रस्त्री जूत मासना इस संसार में संसार के विशेई भोग इस संसार के विशेई भोग में वही व्यक्ति फस्ता है जिनको धन का अभिमान है धन के अभिमान वाला व्यक्ति ही भोगों में फसे बुनना नहीं रह सकता है और सबसे बड़ा अभिमान है धन का अभिमान और धन का अभिमान होने पर व्यक्ति अनेको प्रकार के पापों में उलच जाता है जैसे ही किसी के पास धन आ गया तो मांसाहार करेगा शराब पिएगा अवेद इस्त्रियों का संग करेगा इतिहास साक्षी है भक्तो मनुष्य बहुत अच्छा है लेकिन जब उनके पास धन आ जाता है न तब वो बिगड़ जाता है इतिहास कोल कर देखिए जिसका उच्छ कुल में जन्व हुआ जिसके पास बहुत धन आ गया जिसके पास बहुत दुला पद आ गया वह पद का विमान धन का विमान आपका भजन भक्ति नहीं करने देता है मनुष्य जीवन के वास्तविक लक्ष से दूर कर देता है अतव प्रभु मुझे धन नहीं चाहिए मुझे दूख चाहिए तब अतो ये धन कोई बुरी चीज नहीं है ज्यान से सुनिये धन बुरी चीज नहीं है लेकिन धन का अभिमान धन का गलत इस्तेमाल ये बुरी चीज अतहर नारदोनी अपने मन में सोच रहे है कि जिस आदमी को धन का अभिमान हो गया वो क्या नहीं कर सकता है हन्यते पशवो यत्र जिसको धन का अभिमान हो गया जिसके पास बहुत धन आ गया वो दुसरे जिवो को पीड़ा देता है हन्यते पशवो, पशवो का हनन करता है पशवो को काटता है निर्दये, अजितात्म भी जिसके पास बहुत धन है उसका रदय, निर्दय बन जाता है कठोर बन जाता मनुष्य जीवन इस शरीर को चलाने के लिए कुछ नियम है यदि उस नियम को फोलो नहीं करते हैं तो ये मनुष्य जीवन कुछ काम का नहीं है पशो की तरह यदि जीवन विताना है तो पशो ही बन जाए मनुष्य क्यों रहे व्रुक्षों की तरह यदी खड़ा रहना है अभिमानी बनकर जुकना नहीं है वस्तर नहीं पहनना है तो नारद मुने ने कहा कि तुम व्रुक्ष बन जाओ नारद जिन्हें शुराप दे दिया और जैसे ही शुराप ये दोनों ने सुना दोनों का नशा उतर गया है बना नारद मुने ने शुराप दिया व्रुक्ष बनने का हम लोग व्रुक्ष बन जाएंगे व्रुक्ष बन ही रहते हैं ये दोनों का नशा उतरा दोनों बाहर निकले वस्तर पहन कर नारद जी के चरणों में गिर गये महराज आप ऐसा अनर्थ मत किजिए दोनों नारज मुने के चर्रों में निविदन करने लगे प्रभू हमें रूक्ष मत बनाईए हम आपसे वादा करते हैं कि ऐसी गलती फिर कभी नहीं करेंगे बार बार जब नारज जी को निविदन किया नारज जी के रदे में दया आए और नारज जी ने कहा कि वुरुक्ष तो तुमको बननाई होगा परंतो आप लोग निविदन कर रहे हों प्रार्तना कर रहे हों तो आशिरवात देता हूँ कि तुम दोनों वुरुक्ष तो बनोगे लेकिन गोकुल में महावन में नंद बाबा के घर पर वुरुक्ष बने गए और अखिर ब्रह्मान नायक साक्षाद भगवान कृष्ण तुम्हारा उद्धार करेंगे इस प्रकार नारज ने वरदान दे दिया और वह नलक बरोर्मणी ग्रिव नंद बाबा के आंगन में अरजुन नाम के वुरुक्ष बने हैं दोनों ट्वीन्स थे इसलिए उनका नाम हुआ यमला अरजुन तो आईए पुन्ह भगवान से कृष्ण बंदे हुए हैं उखल के साथ मैया कृष्ण को बांध कर चली गई है और कृष्ण उसे दोनों वुरुक्षों को देखकर आप दिया था अनुग्रह किया था इसलिए मुझे नारत के वचन को पुर्ण करने के लिए इनका उद्दार करना होगा है भगवान सी कृष्ण उस उखल को लेकर चलने लगे कृष्ण अपने घुटन से चल रहे थे और उखल जो था रसी से बंदा हुआ था फेज के साथ और उखल को घसिटे घसिटे कृष्ण उस कमरे से बाहर निकल गया है। कई वर्षों से ये दोनों वुरुक्ष जड़ जमा कर बैठे थे लेकिन कृष्ण के थोड़े से किचने पर ये दोनों वुरुक्ष जड़ से उखड़ गए और दोनों पृत्वी पर गिर गए और दोनों पुरुथ्वी पर गिरते ही उन दोनों रुक्षों से दो देवता प्रकट हो गए अदभूत देवता और दोनों प्रकट होकर वगवान को स्तुती करने लगे अनेकों श्लोकों में नल, कुबर और मनेगरिव वगवान को स्तुती करते हैं कहे प्रभू आप ही सब के आदी हो, अनादी हो, परम पुरुश हो, बस आप हम पर कृपा कीजिए, भगवान ने कहा आपने बहुत तपस्या की है, और आपकी तपस्या से मैं प्रसंद हूँ, आपको क्या चाहिए, जब भगवान ने इन दोनों को कहा कि आपको जो चाहिए मांगलो, तब 38 वे शलोक में इन दोनों ने मांगा है, वानी गुणानु कतने श्रवनों कतायाम, अस्तोच करमसू मनस्तव पाद योन्ना, नलक वेर और मनेगरिव भगवान से प्रात्ना करते वे कहते हैं कि है प्रभू, वानी गुणानु कतने, हमारी वानी आपके गुण, आपकी लीला, आपकी कता, बोलने में लगी रहे, ऐसा आशिरवात दिजिए, हमारी वानी आपका गुणान करती रहे, ऐसा आशिरवात दिजिए, और श्रवनों, हमारे श्रवन, हमारे कान, निरंतर आपकी कता सुनते रहे, ऐसा आशिरवात दिजिए, अस्तोच करमसु और हमारे हाथ निरंतर आपकी सेवा करते रहे ऐसा आशिरवाद देजिए मनस्तव पादयो नह और हमारा मन निरंतर आपके चरणों में लगा रहे ऐसा आशिरवाद देजिए पूरे जगत का निवास आपके जिस दोनों चरणों में है आपके उन दोनों चरणों में में मेरा मस्तक मेरा सीर जुकता रहे ऐसा आशिरवाद देजिए और दरश्टी सताम दर्शनेस्तु भगवत नो नाम और हमारी दरश्टी हमारे नेत्र आपके और आपके भक्तों के दर्शन करते रहे ऐसा आशिरवाद देजिए अदभूत वर्दान मांगा है इन दोनों ने और बगवान ने इन दोनों के इच्छा को पुर्ण किया इसी कता है कि ये दोनों नन्द बाबा के आंगन में बैटकर भगवान की दिव्य लिला को देखते रहे और इनोंने अपनी आँखों से भगवान की जिन जिन लिला को देखा है वही लिला वैकुट में जाकर उन भगतों को श्रवन कराने लगे आज भी यह दोनों भगवान की क्रिपा से शूप के रूप में भगवत धाम में भगवत कथा श्रवन कराते हैं तो इस प्रकार भगवान से कृष्ण की यदी क्रिपा हो तो कितना हुँ बड़ा पापी परम पवित्र बन सकता है क्रिष्ण की क्रिपा होने चाहिए और भगवत इस प्रसंग का सबसे बड़ा अंग ये है कि इन पापीयों के उपर भगवान की क्रिपा तब होई जब नारद मुने ने आशिरवात दिया और यहाँ पर भी लिखा है द्रश्टिम सताम दर्शने है हुआरी द्रश्टी ही संतों का दर्शन करती रहे है इस आशिरवात दिजी संतों का दर्शन हो जाना ये बहुत बड़ा स्वभाग क्या है निमी माराज कहते हैं दुरलबो मानुशो देहो देहिनाम शण भंगुरण इस देधारी जीव के लिए मनुष्य का जीवन अतियंत दुरलब है और तत्रापी दुरलबं मनिये वैकुंट प्रिय दर्शनम और उस मनुष्य जिवन से भी ज़्यादा दुरलब वैकुंट प्रिय भगवान के प्रिय ऐसे संतों का दर्शन भक्तों का दर्शन जिवन के सारे कारिये छोड़कर भक्तों का दर्शन कर लेना चाहेंगे क्योंकि भक्तों पवित्र होने के लिए यहां से हरिद्वार जाओगे गंगा में स्नान करोगे तब जाकर पवित्रत आएगे लेकिन संतों का भक्तों का दर्शन कर लीजिए रदय में पवित्रता आजाएगे दर्शन करने मात्र से पवित्रता आती है इसलिए वक्तों का अनुग्रह प्राप्त करना चाहिए हम भगवान की वक्ती करेंगे तो भगवान का धाम प्राप्त होगा भगवान की वक्ती करने से कब भगवान का दाम प्राप्त होगा इसका कोई निश्चित नहीं है कोई डेट नहीं है एक जन्म, दस जन्म, हजार जन्म, करोड जन्म लेकिन यदि भगवान के भगतों की सिवा करेंगे तो इसी जन्म में भगवान की प्राप्त हो जाएगी इसमे पोई संचेने